अधर दोस्तों मैं सौनकोब आज आगो बताऊंगे कि कैसे काम करने से लड़की आपके लिए तरसेगे हैं मतलब कि जिस तरह से आप अपनी कर्ष्ट मिलने के लिए उससे बात करने तरफते हो कि यार आज अब तक बात नहीं हुई है मिलने नहीं है, क्या हो गया, तो इसी तरह सही, आप चाहते हो कि लड़की भी आपके लिए यही महसूस करें, तो आपको उसके लिए कौनसे काम करने चाहिए, तो आज के इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो का एंटर देको नए हो तो प्रीज सब्सक्राइब कर लो जाए युडियो स्टाट करते हैं, दोसमा देको, सबसे पहला जो काम है, वह स्टेबिलिटी दिखाओ, मतलब कि लड़कों के साथ दिक्कत पता है क्या होते हैं, कि जैसे ही उनका प्यार उनके रिए उनके पीछे हो लेते हैं, तो वह कुछ भी नहीं देखते हैं, बस उनक पाना शुरू कर देते हैं, कि वह इन चेदों को समझ आते हैं, आपकी इन हरकतों से उनको पता चल जाता है, कि आप उनके लिए कितने ज्यादा पागल हो, आप उनके बात करने के लिए तरपते हो, मिलने के लिए आपके मंद में, एक्साइटमेंट होती है, जैसे ही वह सा कराती हैं तो एसा करने के लिए थोड़ा सा स्टेबिलिटी दिखाओ कि आप उस लड़की के लिए पागल नहीं बन रहे हो मतलब लड़की आपके सामने हैं उतनी जादा एक्साइडिर मत हो कि आप लड़की आपकी पूरी दुनिया बन जोगी है अगर आपके उससे बात चीत नहीं होगी तो भी आपकी लाइफ अच्छी जलेगी ऐसा आपको दिखाना है ठीके आपको इसको ओवर अटेंशन नहीं तो आपको अच्छी का दिखाना है ठीके ओवर मतलब बहुत जादा के नहीं दिखानी है बहुत जादा अटेंशन नहीं देनी है क्योंकि जब चीज़ता होने लगते हैं तो वह एक तरसे बेस्ट हो जाती है तो इसलिए आपको इसीच का ध्यान दखना है ठीके नॉर्मल आपकी गल्फरन या अपकी क्रश ओ नॉर्मल प्रहोगे तभी उसके मन में आपके लिए तड़ ओगी जोब आप उसे बार बार कॉल या मैसिज नहीं करोगे बार बार उसे मिलने की कोशिश नहीं करोगे तो तब जांगे वह आपको को दून करने की कोशिश करेगी आप से टाज मत बनाओं। बहुत से लड़के होते हैं जो रिलेशिशिप में आने के बाद अपनी पार्टनर को अपनी क्रश को अपने सर का ताज बनाने लगते हैं। वाहोनों अपने यह तरपने की बजाएं आपको टडपाने लगती हैं तो इसके लिए उनको सब कुछ है तो थोड़ी दोड़ी कम करने में इससे आप लड़की को टडबा सकते हो इसके अलावा तीसरा काम जो है अपने अंदर थोड़ा वो चेंज करते हो देखो लड़कियां जो होती है एक चीज से बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं कि उनको थोड़ा सा अलग महाल में लें जैसे कि आप ही अगर एक ही शर्ट डेली डेली पहन के जाओगी तो क्या होगा एक ताइम के बाद आप खुद ही बोर हो जाओगे तीक आप खुद अंकॉंपिटन होगी दूसरों से बात करने में अंकॉंपटेबल फील करोगे तीक इसी तरह से लड़कियों के साथ भी होता है अगर उनका पार्टनर या उनका क्रश एक ही तरह से एक ही परस्नाल्टी ह इस बाते होती है तो अगरा सा फ़ल लविंग नहीं होगा ठीक है तो वह उतसे बहुत जल्दी बोर हो जाएगी तो इन्हीं चीजों को आपको चेंज करने के जोरूत है जिससे लड़की आपके लिए तरब के तो आज की वीडियों यहीं पर खतम होती है वीडियों लगे वीडियों को लाइक चैनल को सिब्क्राइब के लिजिए अगली वीडियों में नहीं रापी के साथ है